नमस्कार दोस्तों, आप सभी का चैनल में स्वागत है। अगर आप नए हैं, चैनल से नहीं जुड़े हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। दोस्तों, हम लोग इस वीडियो में ईएसआई के लिए जो एम्प्लॉयमेंट जनरेशन की स्कीम्स है उसके तहत एक बहुत पुरानी स्कीम है दोस्तों, NREP, national rural employment programme, 1980 में लॉन्च हुआ था। उसको डिटेल में देखेंगे, इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या आते हैं, स्ट्रेटजीज क्या आते हैं, इसके की फीचर्स क्या आते हैं। क्योंकि दोस्तों मैं एक फ्लो चार्ट लाने वाला हूँ पुरानी जो एम्प्लॉयमेंट जनरेशन की जो स्कीम्स हैं उनके ऊपर, तो उनको समझने के लिए ये स्टार्टिंग पॉइंट है। तो आपको स्टार्टिंग जो स्कीम है ये वाली, इसके फीचर्स आपको समझने पड़ेंगे ताकि आपको आगे वो जो पर्टिकुलर वीडियो आएगा आपको आसानी रहे। दोस्तों दोस्तों जो National Rural Employment Programme है 1980 में लॉन्च हुआ था। इसका जो मेन मकसद था कि जो रूरल एरिया में जो एम्प्लॉयमेंट जनरेशन है, एम्प्लॉयमेंट जो अपॉर्चुनिटीज है वेज बेस्ड, उनको बढ़ाया जाए और साथ में पॉवर्टी एलिवेट की जाए। दोस्तों ये जो प्रोग्राम है National Rural Employment Programme, ये food for work FFW programme 1977 में लॉन्च हुआ था, उसके उसको बस चेंज करके नया बनाया गया था। दोस्तों ये जो फूड फॉर वर्क प्रोग्राम है ये दोस्तों फिफ्थ फाइव ईयर प्लान में लॉन्च हुआ था और ये NREP six five year plan में लॉन्च किया गया था। ऑब्जेक्टिव्स की बात करते हैं हम लोग, NREP की क्या क्या ऑब्जेक्टिव्स थे। एडिशनल गेनफुल एम्प्लॉयमेंट, या तो अनएम्प्लॉयड है या फिर अंडर एम्प्लॉयड है, दोनों के लिए ही, चाहे मैन और वुमेन दोनों के लिए रूरल एरियाज में मकसद था इसका। कुल मिला के एडिशनल गेनफुल एम्प्लॉयमेंट क्रिएशन। दूसरा था दोस्तों जो कम्युनिटी असेट्स है, प्रोडक्टिव कम्युनिटी असेट्स, उनको क्रिएट करना और ताकि वो जो डायरेक्ट और कंटिन्यू बेनिफिट मिल सके गरीब लोग को उन सब असेट्स का। उसके बाद में ओवरऑल तीसरा जो मकसद था वो था कि जो रूरल एरियाज में है overall quality of life increase हो, ताकि जो गरीब है उसकी ज़िंदगी और बेहतर हो सके। अब इसके दोस्तों अगर हम फंक्शंस की बात करते हैं इस स्कीम की, तो दोस्तों इस स्कीम के तहत लार्ज मैन डेज का पर ईयर अलॉट किए अलोकेट किए गए थे फंडिंग बेस्ड अनएम्प्लॉयड और अंडर एम्प्लॉयड दोनों के लिए। और उसके साथ में जो ड्यूरेबल कम्युनिटी असेट्स क्रिएट हो, ताकि जो रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर है और ज़्यादा स्ट्रेंथन हो सके और ज़्यादा एडिशनल रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट हो सके। हम बात करते हैं जो की इसके जो दोस्तों फीचर्स है, जो इस स्कीम के की फीचर्स हैं उनको हम समझने की कोशिश करते हैं। काफ़ी ज़्यादा यहाँ से सवाल पूछने के चांस रहते हैं। दोस्तों जो NREP है उसके अंदर लैंडलेस लेबर को प्रेफरेंस दिया गया था और उसके साथ में लैंडलेस लेबर्स में भी एस सी एस टी को स्पेशल प्रेफरेंस दिया जा रहा था इसके अंदर। और दोस्तों इसके अंदर जो मेन प्रोविजन था जिस इस स्कीम का वो था कि इसके अंदर आप कॉन्ट्रैक्टर्स मिडिल मैन को एंगेज नहीं कर सकते, यानी कि मैनुअल वर्क ही परमिटेड था। उसके साथ में जो इसके अंदर जो वेज मिलता था वो पार्ट पार्ट कैश में मिलता था और बाकी फूड ग्रेन्स के तौर पे मिलता था, 1 से 2 किलो पर डे पर हेड के हिसाब से इसमें दोस्तों फूड ग्रेन दिए जाते थे। और इसके अंदर हम लोग बात करते हैं इम्प्लीमेंटेशन एजेंसी की, तो D R D A district rural development authority. दोस्तों सब इसकी जो पूरा प्लानिंग, इम्प्लीमेंटेशन, कोऑर्डिनेशन, मॉनिटरिंग सब काम डी आर डी ए करता था। और NREP की हम लोग स्कीम की बात करें तो एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम थी जिसके अंदर जो एक्सपेंडिचर है सेंटर और राज्यों के बीच में बराबर में शेयर किया जा रहा था, यानी कि सेंटर स्टेट फंडिंग रेशियो क्या था, फिफ्टी फिफ्टी परसेंटेज। और NREP के अंदर जो भी इसके इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी में इम्प्लीमेंटेशन में जो इन पर्सनल शामिल हो रहे थे उनको ट्रेनिंग भी दी जाती थी ताकि वो जो इम्प्लीमेंटेशन उसको और ज़्यादा अच्छे से कर सके और जो स्कीम है उसका आउटकम ज़्यादा आ सके। कुल मिला के जो इफेक्टिव टारगेटिंग है वो भी इसके अंदर दोस्तों प्रोविजन था। हमने इस वीडियो में National Rural Employment Programme को देखा, जो की फीचर्स है उनको देखा दोस्तों, उन्नीस सौ अस्सी की स्कीम है। इसके बाद में एक फ्लो चार्ट लाऊंगा मैं, जो पुरानी मतलब आज जो मॉडर्न डे नरेगा है वो कैसे अराइव हुआ है। दोस्तों कुछ देर बाद मैं वीडियो अपलोड करने वाला हूँ। वीडियो देखने के लिए, सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।